गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग सिविल ब्रांच के थर्ड ईयर के अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर सब्जेक्ट के डिजास्टर मैनेजमेंट टॉपिक चैप्टर के Psychology of rescue के टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे। रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो पूरा खतरों से भरा हुआ होता है। जो मनुष्य होते हैं जिन पर यह आपदा आती है उनका जो मानसिक स्तर है वो अलग तरह का होता है, वो अलग-अलग प्रकार से प्रतिक्रिया करते हैं। पर ज़्यादातर लोगों के अंदर जो है डर और गुस्सा होता है, क्योंकि उनको ऐसे डर और ऐसी आपदा का सामना करना पड़ रहा है। और जो बचाव कार्य करता है उनको भी जो है सेम समान खतरों की जो है वो फेस करना पड़ता है। जैसे अर्थक्वेक के कारण बिल्डिंग्स गिर गई है तो बचाव कार्यकर्ता को भी वही रिस्क रहती है कि वो अब बची हुई बिल्डिंग के किसी पार्ट में दब सकते हैं। इस तरह से जो मुख्य खतरा है, जैसे भूकंप आके चला गया उसके बाद में भी जो है खतरा बना रहता है। कुछ बिल्डिंग जो उस समय नहीं गिरी है या इस तरह की जो भी और भी आपदा है, दूसरी कोई आपदा है तो भी जो खतरा है वो समाप्त नहीं होता है और खतरा अभी भी बना रहता है। रेस्क्यू बचाव कार्यकर्ता और जो पीड़ित हैं उन दोनों में थोड़ा सा कंडीशन में उनमें ये अंतर होता है कि जो बचाव कार्यकर्ता है उसने ये कंडीशन देखी हुई है, उसको पहले से पता होता है और वो उसके पास में सारे उपकरण वगैरह होते हैं बचाव के लिए। बाकी दोनों का समान, दोनों को समान खतरा होता है। इस समय जो है लोगों में गुस्सा और भय दोनों होता है, क्योंकि आ, उन पे जो है उनका सारा संपत्ति का नुकसान होता है, उनके किसी रिश्तेदार की मृत्यु हो जाती है तो उनमें जो है विभिन्न प्रकार की भावनाएँ होती है। तो जो बचाव कार्य करता है उनमें भी जो है ये इस प्रकार की भावनाएँ आ सकती है, जैसे डर है, गुस्सा है, डिसअपॉइंटमेंट है, ये सब प्रकार की जो भावनाएँ हैं वो बचाव कार्यकर्ता और लोगों पीड़ितों में दोनों में आ जाती हैं। बचाव कार्यकर्ता की मानसिक स्थिति में इस तरह की जब भावनाएँ आती हैं तो उसकी जो है इमरजेंसी में और अर्जेंसी में कार्य करने की जो क्षमता है वो कम हो जाती है। उसकी जो इफ़िशेंसी है, एफिशिएंसी जो है, दक्षता वो कम हो जाती है रेस्क्यू ऑपरेशन करने की। और रेस्क्यूअर को ये समझना, विक्टिम्स की जो पीड़ितों की जो है वो मन स्थिति को समझ के उसके हिसाब से उनके साथ में व्यवहार करना चाहिए। उनको फिज़िकली तो हेल्प करना ही होता है, जैसे उनको बचा के निकालना, उनको खाना पानी, उनको स्वास्थ्य मरम्मत करना, लेकिन उनको साथ के साथ जो है पीड़ितों का जो मानसिक स्थिति से भी उनको बाहर लाने के लिए उनको हेल्प करनी पड़ती है।